अस्सलाम वालेकुम कैसे हो आप सब? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी ठीक है। तो आज हम आपको पनीर मसाला बता रही है। बहुत टेस्टी बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड। तो बहुत सिंपल तरीके से हम आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर रहे हैं, क्योंकि हम ऐसे ही बनाते हैं। तो हमारे तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो ये हमारा 250 ग्राम पनीर हमने इसको इस तरह से कट किया है, तवे के ऊपर डाल दिया है। देसी घी में इसको हम फ्राई कर रहे हैं। आप देख लीजिए कितना सॉफ्ट पनीर है हमारा। यहाँ पर आप देख सकते हो, बहुत ही सॉफ्ट है और ये हमने घर पर ही तैयार किया है पनीर को। ये बहुत सॉफ्ट पनीर है और बहुत ही टेस्टी बनने वाला हमारा पनीर मसाला। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत पसंद आएगा इंशाल्लाह। तो यहाँ पर आप
तो दो से तीन मिनट हम पनीर को फ्राई कर लेंगे।
अगर आपको इसके अंदर मसाला वगैरह डालना हो तो आप डालकर भी फ्राई कर सकते हो, लेकिन हमने इस तरह सिंपल इसको फ्राई किया है। यहाँ पर आप देख लीजिए कितने अच्छे से हमारा पनीर फ्राई हो चुका है। देख लीजिए आप, इसके ऊपर स्पॉट आपको नज़र आ रहे होंगे ब्राउन ब्राउन। तो इसी तरह से हमारे यहाँ पर पसंद किया जाता है। तो हमने इस तरह से इसको फ्राई किया है। आपको इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर वगैरह डालकर इसको फ्राई करना हो तो आप उस तरह से भी कर सकते हो, पर हमने सिंपल इसको फ्राई किया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कढ़ाई में हमने दो प्याज डाली है, बड़ी बड़ी साइज़ की हमारी प्याज थी। और हम तेल में बना रहे हैं, आप इसको देसी घी में बनाइए या बटर में बनाइए, क्योंकि हमने देसी घी में पनीर को फ्राई किया और तेल में हम इसको बना रहे हैं। तो आपकी मर्ज़ी है, आपको घी में, बटर में जिसमें बनाना हो आप बना सकते हो, ऑयल में भी बना सकते हो जिस तरह से हम बना रहे हैं। तो हमने ऑयल डाल दिया है, प्याज हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे तो डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर आप आपके हिसाब से डालिएगा, आपके यहाँ पर किस तरह से पसंद किया जाता है वो हिसाब से। तो प्याज फ्राई होने के बाद हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया, इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। यहाँ पर आप देख लीजिए बहुत अच्छे से हमने इसको मिक्स किया है। और दो चुटकी हमने हल्दी भी डाली है, यहाँ पर आप देख लीजिए। तो हल्दी डालकर भी हमने बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है। और यहाँ पर हमने लिए है दो टमाटर, बड़े बड़े साइज़ के टमाटर हैं हमारे। इस तरह से हमने इसको रफली चॉप किया है, इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। टमाटर अच्छे से हमारा सॉफ्ट होना चाहिए। तो आप देख लीजिए बहुत अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, ये होममेड ज़ीरा पाउडर है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाती है फ्रेंड्स की। तो एक चम्मच फुल भर का हमने इसके अंदर ऐड किया, अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप देख लीजिए यहाँ पर तो मसालों को बहुत अच्छे से हमको भूनना है, चार पाँच मिनट बहुत अच्छे से भून लेंगे। और थोड़ा सा इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे, पानी ऐड करके भूनेंगे ताकि हमारे मसालों का कच्चापन चला जाए और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए। तो पानी डालकर इसको अच्छे से भून लेंगे। तो तीन से चार चम्मच के करीब हमने पानी डाला है। अभी हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अभी हम इसको बहुत अच्छे से भून लेंगे, आप देख लीजिएगा। तो भून लेते हैं चार पाँच मिनट मसालों को मीडियम फ्लेम पर।
तो चार पाँच मिनट मसालों को भूनने के बाद एक चीज़ यहाँ पर शूट नहीं हुई, उसके लिए सॉरी। और नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से तो हम आपको दिखाना चाहेंगे। हमने पंद्रह से बीस काजू लिए थे और दो हमने प्याज ली थी, उसको अच्छे से फ्राई किया था गोल्डन ब्राउन होने तक। तो प्याज और काजू का हमने पेस्ट तैयार किया और वो इसके अंदर ऐड कर दिया मसाला भूनने के बाद तो वो शूट नहीं हुआ है उसके लिए सॉरी। तो हमने आधा चम्मच राई भी डाली थी, वो भी शूट नहीं हुआ है। आप तेल डालोगे तभी ये खड़े मसाले में आपको जो डालना है आप डाल सकते हो। अभी हम फ्राई किया हुआ पनीर इसके अंदर ऐड कर रहे हो। आपको ज़ीरा डालना हो डाल लीजिए, दालचीनी डालना हो डाल लीजिए, जो आपको पसंद हो आप डाल सकते हो। जब तेल डालोगे तभी डालना है। जब हम तेल डालेंगे प्याज के फ्राई करने से पहले डालना है। तो हमने अलग से फ्राई करके डाला है, वो भी शूट नहीं हुआ है। कैमरा हमने चालू ही नहीं किया। हम सोचे चालू है, लेकिन वो चालू ही नहीं था। तभी क्या कर सकते हैं? तो हम सोचे चलो आप लोगों को बोल देंगे तो इंशाल्लाह मेरे व्यूवर्स समझ जाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पनीर डालकर हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है। गैस हमारा मीडियम फ्लेम पर ही है और हमारा पनीर बहुत सॉफ्ट है तो हमने हल्के हाथ से इसको मिक्स कर दिया है। और यहाँ पर आप देख लीजिए हमने एक बाउल पानी डाला है और इसी बाउल में हमारा पेस्ट तैयार करके रखा था हमने, वो हमने इसके अंदर ऐड कर दिया था। और एक एक बाउल, ये छोटा वाला बाउल है तो उतना भर के हमने इसके अंदर पानी ऐड किया है। आप आपके हिसाब से कीजिएगा क्योंकि ज़्यादा ग्रेवी वाला नहीं चाहिए हमको। हम पनीर मसाला बना रहे हैं तो थोड़ा हमको थिक ही चाहिए। हम इसको ढक कर पकने देंगे चार से पाँच मिनट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चार से पाँच मिनट हमने इसको ढककर पकने दिया है। और हरा धनिया हमने धोकर कट किया है, थोड़ा सा हरा धनिया लिया था। ये हमने इसके अंदर ऐड किया, अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। तो आप देख लीजिए यहाँ पर हमारा पनीर मसाला कितना टेस्टी लग रहा है फ्रेंड्स, देख सकते हो आप। तो और भी हमने इसको दो तीन मिनट पकने दिया है। तो एकदम थिक सी हमारी ये ग्रेवी बनकर तैयार हो चुकी है पनीर मसाला, आप देख लीजिए कितना डिलीशियस बनकर तैयार हो चुका है। एकदम इजी, एकदम सिंपल है इसको बनाना और इसका टेस्ट इतना लाजवाब। जब आप इसको ट्राई करोगे तभी आपको पता चलेगा। हमारे बोलने से कुछ नहीं होने वाला, आपको ट्राई करना पड़ेगा। तो गैस हमने बंद कर दिया, गर्मा गर्म इसको सर्व कर लेंगे। तो हर किसी का फेवरेट होता है, बच्चे बड़े सभी का फेवरेट होता है। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा फ्रेंड। बहुत सिंपल तरीके से हमने आपके साथ ये रेसिपी शेयर की है। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी। आप एक बार तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और गर्मा गर्म आप इसको नान, रोटी, चपाती किसी के भी साथ में सर्व कर सकते हो। किसी के भी साथ में बहुत अच्छा लगता है। प्लेन राइस, ज़ीरा राइस, किसी के भी साथ में आप इसको सर्व कीजिए, बहुत डिलीशियस बनकर तैयार हो जाता है। एक बार तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। जब आप इसको ट्राई करोगे तो कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।
और हमारा पनीर कितना सॉफ्ट है, हम आपको तोड़कर भी दिखाएँगे।
तो ये लीजिए, हमने इसको सर्व कर लिया, हमने चपाती बनाई है तो उसी के साथ में हम इसको सर्व करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, इसकी ग्रेवी देख लीजिए, इसका मसाला देख लीजिए, माशाल्लाह। रेस्टोरेंट का भी आपको फेल लगने लगेगा जब आप इसको घर पर ट्राई करोगे हमारे तरीके से। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा फ्रेंड्स। और पनीर देख लीजिए कितना सॉफ्ट है, उंगली लगाई हमने और ये टूट रहा है, एकदम सॉफ्ट पनीर है फ्रेंड्स। आप देख लीजिए, जब आप इसको बनाओगे और खाओगे ना तो हमें उम्मीद है इंशाल्लाह आप इसको खाते ही रह जाओगे। एक बार तो इसको ट्राई करना बनता है फ्रेंड्स। तो लीजिए बनकर तैयार है हमारा पनीर मसाला। तो देखा ना आपने कितने झटपट से, कितने सिंपल तरीके से हमने आपके साथ ये रेसिपी शेयर की है। और आपको जिसके साथ इसको सर्व करना है आप कर सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। तो हमारी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ बहुत जल्द इंशाल्लाह। तब तक अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें अपने दुआओं में याद रखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।